बच्चों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। और जैसा कि हमने एस्टिमेशन आपको दिया था कि इस तरीके का पेपर आपका आ सकता है, मैक्सिमम पेपर वहीं से था, उसी तरीके के क्वेश्चंस आए थे। तो अगर आपने पढ़ा होगा, हमारे कहने से हमारी बात को माना होगा, तो उम्मीद है आपका पेपर अच्छा ही गया होगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। चलिए अब आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हो आंसर कीज़ का कि क्या आंसर है, हमें पता चल जाए हमारे मार्क्स कितने आएंगे। तो शुरुआत करता हूं मैं answer key की, और आपको बताना चाहूँगा कि ये जो answer key मैं जिस सेट की बता रहा हूँ वो 06724 की सबसे पहले बता रहा हूँ, फिर आपको वन की बताऊंगा, फिर आपको थ्री की बताऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ से शुरू करता हूँ, उसके बाद आपको सभी सेट्स की answer key पता चलेंगी। तो वीडियो को पूरा देखना अगर आप चाहते हैं आपके क्वेश्चन ठीक आ जाएं। तो ये आपका पहला क्वेश्चन था बच्चों। इस पहले क्वेश्चन का क्वेश्चन का जो हमारा आंसर था वो हमारा डी आंसर था, स्टैम्प एक्ट और रजिस्ट्रार ऑफ अ फर्म। उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन था, दूसरे क्वेश्चन का हमारा आंसर 40 था। बहुत सारे बच्चों ने जल्दी जल्दी में 60 लगा दिया, तो 60 गलत आंसर है, 60 नहीं है, 40 इसका सही आंसर है। अब बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की। तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर है बेटा both A and B. Question number two और क्वेश्चन नंबर थ्री के, के इस तरीके के तो कितने क्वेश्चंस मैंने आपको कराए थे, इवन रिवीजन की वीडियो में भी डाला था कि दो ही कंडीशन होती है जब कैपिटल अकाउंट चेंज होता है, एडिशनल और विड्रॉन ऑफ कैपिटल पे। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। तो क्वेश्चन नंबर फोर का बेटा हमारा आंसर था फाइव थ्री टू, आप सभी जानते हो ओल्ड रेशियो में ही डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर फाइव का हमारा आंसर था बेटा बी, पाँच लाख नब्बे हजार। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो बेटा क्वेश्चन नंबर सिक्स का हमारा आंसर था ए नाइन सेवन फोर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अगर सेवन की बात करूं तो क्वेश्चन नंबर सेवन का हमारा बी आंसर था। क्वेश्चन नंबर सेवन का हमारा बी आंसर था। क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर एट का हमारा आंसर मेरे बच्चों ए था। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर जो था वो बेटा डी था। उसके बाद अगर मैं क्वेश्चन नंबर टेन की बात करूं तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर भी मेरे बच्चों डी था। तो क्वेश्चन नंबर आपका जो टेन है, टेन का आंसर भी आपका डी है, नाइन का आंसर भी डी है और टेन का आंसर भी आपका डी है। ठीक है बच्चों, उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें क्या करना है बच्चों, क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो हमारा आंसर है वो ए है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का हमारा आंसर ए होने वाला है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो हमारा आंसर है वो सी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर हमारा सी होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का हमारा आंसर बी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करते हैं तो फोर्टीन का हमारा आंसर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करते हैं तो फोर्टीन का हमारा आंसर बच्चों सी हो जाएगा। उसके बाद हम 15 की बात करते हैं तो 15 का हमारा जो आंसर होगा मेरे बच्चों वो बी होगा, रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द फर्म। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 16 की बात करते हैं तो 16 का भी हमारा आंसर बी होने वाला है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर जो होगा हमारा बच्चों, क्वेश्चन नंबर 70 का आंसर होगा हमारा ए। क्वेश्चन नंबर 18 का जो हमारा आंसर होगा वो होगा बच्चों हमारा सी। क्वेश्चन नंबर 19 का जो आंसर होगा वो हमारा आंसर है मेरे बच्चों ए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 20 का जो आंसर होने वाला है वो है 20 का आंसर डी। क्वेश्चन नंबर 20 का डी आंसर होगा। फिर क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 21 का हमारा बी आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 22 का भी बच्चों हमारा बी आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें तो 23 का भी हमारा आंसर बी ही है। 23 का भी आंसर हमारा बी है। बी केयरफुल, क्वेश्चन नंबर 22 का स्किप हो गया है तो क्वेश्चन नंबर 22 का भी मेरे बच्चों बी आंसर है और क्वेश्चन नंबर 23 का भी बी आंसर है। क्वेश्चन नंबर 24 का सी आंसर होगा मेरे बच्चों। क्वेश्चन नंबर 25 का जो आंसर है वो 25 का आंसर सी हो जाएगा। सारे क्वेश्चन जो आपको बताए थे वही आए हैं। क्वेश्चन नंबर 26 का ए आंसर होने वाला है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 27 की बात करते हैं तो 27 का हमारा आंसर हो जाएगा बी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 28 की बात करें तो 28 का भी हमारा आंसर बी है। क्वेश्चन नंबर 29 की बात करें तो 29 का आंसर होगा हमारा सी। कितनी बार बोला था W C R I F R को कर लो, यहाँ से क्वेश्चन मिल देखने को जरूर मिलता है। तो क्वेश्चन नंबर 29 के बाद क्वेश्चन नंबर 30 पे आ जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 30 का जो आंसर होगा मेरे बच्चों वो ए आंसर होगा। 30 के बाद अगर क्वेश्चन नंबर 31 की बात करें तो 31 का हमारा डी आंसर होने वाला है। उसके बाद 32 की बात करें तो मेरे बच्चों 32 का आंसर जो होगा आपका वो 32 का, बी केयरफुल मेरे बच्चों, जो 32 का आंसर होगा हमारा, 32 का आंसर हमारा होने वाला है ए। तो 32 में हमारा लॉस आएगा 28,000 का। उसके बाद 33 की बात करते हैं तो 33 का भी ए ही आंसर होगा। उसके बाद 34, 34 का सी आंसर हो जाएगा हमारा, 34 का सी आंसर, 35 का भी हमारा सी आंसर होगा। उसके बाद बात करते हैं 36 की, तो 36 का आंसर ए होने वाला है। उसके बाद 37 की बात करते हैं तो 37 का भी बेटा हमारा ए ही आंसर है। 38 की बात करते हैं तो 38 का आंसर हमारा डी होने वाला है मेरे बच्चों, 38 का आंसर डी होगा। 39 का हमारा आंसर बी होने वाला है मेरे बच्चों। इसी तरीके से जो 40 का आंसर होगा, 40 का भी बी होगा, टर्नओवर रेशियो। 41 बिना बात डर रहे थे क्या होगा क्या होगा, बताया था जो मैं बता रहा हूँ क्वेश्चन रेशियो के वो कर लें। 41 का हमारा सी होगा, एग्जैक्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस में कराया था, सारे मैक्सिमम क्वेश्चन इस तरीके के ही मैंने आपको कराए थे। 42 का जो होगा वो डी होगा, एनालिसिस और इंटरप्रिटेशन के लिए करते हैं। 43 का हमारा आंसर बच्चों बी होगा, थ्री टाइम्स निकल के आएगा। 44 का जो हमारा आंसर होगा वो मेरे बच्चों 44 का बी आंसर आपका आने वाला है। उसके बाद 45 की बात करते हैं तो 45 का आपका आंसर सी होने वाला है मेरे बच्चों। उसके बाद 47 की बात करें, सॉरी 46 की बात करें तो 40 सी का 6 का ए आंसर होगा, 47 का हमारा डी आंसर हो जाएगा और 48 का हमारा बी आंसर होगा, 48 का हमारा बी आंसर होगा। इसी तरीके से 49 का भी हमारा बी आंसर होगा, बी केयरफुल, 48 का बी आंसर होगा और 49 का भी हमारा बच्चों बी आंसर होने वाला है, 49 का भी बी आंसर होने वाला है। इसी तरीके से बात करते हैं 50 की, तो 50 का भी बी आंसर है। बहुत से लोगों का ये सिलेबस का पार्ट नहीं होता है, जिन्होंने कंप्यूटराइज अकाउंटिंग वाला पोर्शन है उन्हीं का होता है, तो आपका तो शायद ये पार्ट ही नहीं रहा होगा। तो 50 का बी, फिर भी मैं सभी का आंसर बता देता हूँ। 51 का जो होता है हमारा सी होता है मेरे बच्चों। 52 का अगर बात करें तो 52 का ए आंसर होता है। उसके बाद मैं बात करूँ 53 की तो 53 का भी ए है, 52 का भी ए है, ए है। और 54 की बात करूं तो बेटा 54 का सी आंसर है। 55 की बात करता हूं तो मेरे बच्चों 55 का बी आंसर होगा आपका। फिर 56 की बात करता हूं तो 56 का भी आपका बी आंसर होगा। उसके बाद बच्चों जल्दी से बात करते हैं 57 की, तो 57 का आपका आंसर ए है, 58 का भी आपका आंसर ए है, 59 का आपका आंसर जो होगा मेरे बच्चों वो सी होगा और इसी तरीके से जो 60 का आंसर होगा वो डी होगा। ठीक है, मैक्सिमम आंसर आपको क्वेश्चंस के मैक्सिमम के सारे ही आंसर आपको बता दिए गए हैं। अगर आपके पास कोई दूसरा सेट है आप उसकी भी आंसर की चाहते हैं तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। एक दो क्वेश्चंस का मार्क अगर गलती से गलत हो गया होगा तो मैं कमेंट में बता दूंगा, हालांकि मैंने सारे आपको ठीक ही बताए हैं, लेकिन एरर जैसे आप जानते हो इलेवेंथ में पढ़ के आया था, एरर को अगर कोई कमीशन एरर ऑफ कमीशन हुई होगी तो उसको मैं कमेंट सेक्शन में आंसर मेंशन कर दूंगा। ठीक है, तो अपने आंसर मैच कर लीजिए और हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपके नंबर कितने बैठ रहे हैं, और किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है आपको उसका सोल्यूशन चाहिए तो उसके लिए भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much, देखते रहें accounts haveli. और जो बच्चे नए हैं बेटा डेफिनेटली सब्सक्राइब कर दो, आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर देख लो जिस तरीके के क्वेश्चन बताए हैं, बहुत सारे क्वेश्चन था क्या मैक्सिमम क्वेश्चन डिट्टो वहां से आए हैं, प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर लो अगर आपको बिलीव नहीं है। और अब सब्सक्राइब कर दो चैनल को अगर आपको टर्म टू में अच्छे नंबर लाने हैं। चलिए जब तक के लिए घर रहें, सुरक्षित रहें और देखते रहें accounts haveli.